हाल ही में एक न्यू इन्वेंशन हुआ है। अब कार रोड के साथ साथ हवा में भी उड़ने लगी है, जिससे ट्रैफिक के प्रॉब्लम के साथ साथ टाइम की बचत भी होगी। पिछले वीक में क्लेन विजन कंपनी के सीईओ स्टीफन क्लेन ने इस FlyingCar से खुद सफल उड़ान भरी है। इस प्रोटोटाइप हाइब्रिड कार प्लेन ने पहली इंटरसिटी उड़ान स्लोवाकिया के नरिता इंटरनेशनल एयरपोर्ट और ब्रातिस्लावा के एयरपोर्ट तक 35 मिनट में पूरी की। लैंडिंग होने के बाद उस कार को क्लेन ने सिटी में करीब 30 मिनट्स तक नॉर्मल कार की तरह ड्राइव भी किया। FlyingCar को विकसित करने के लिए बोइंग कंपनी के साथ कई कंपनियां काम कर रही है। इसी में स्लोवाकिया की फेमस कंपनी क्लेन विजन की कार ने दो एयरपोर्ट के बीच में अपनी पहली उड़ान भरी है। यह hybrid car aircraft air car BMW engine से बनी है और यह flying car normal petrol pump के पेट्रोल पर चलती है। मिस्टर क्लेन ने 20 इयर्स की कड़ी मेहनत के बाद इस एयर कार का ये प्रोटोटाइप इन्वेंट किया है। ये एयर कार अब तक 140 से भी ज़्यादा परीक्षण उड़ान भर चुकी है और यह इस वीक का किसी इंटरसिटी फ्लाइट का अब तक का सबसे महत्वाकांक्षी प्रयास था। इस कार को सिर्फ एक बटन दबाकर प्लेन में बदला जा सकता है और यह कार सिर्फ 135 सेकंड में अपनी विंग्स और टेल को बाहर निकाल सकती है। यह पेट्रोल इंजन वाली एयर कार 190 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है, जो अपने फिक्स्ड प्रोपेलर सिस्टम के साथ 8200 फीट तक उड़ान भर चुकी है। मिस्टर क्लेन का इस FlyingCar पर का रिसर्च बंद नहीं हुआ। वे अभी भी इसके और काफ़ी सारे चेंजेस पर रिसर्च कर रहे हैं। मिस्टर स्टीफन क्लेन का नेक्स्ट टारगेट यह है कि एक बार फ्यूल टैंक फुल करने पर 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड और 1000 किलोमीटर का डिस्टेंस तय करना है। उन्होंने ये भी बताया कि इस उड़ान का उन्हें सुखद अनुभव हुआ है। इस FlyingCar में 200 केजी लगेज के साथ टू पर्सन्स इसमें सफ़र कर सकते हैं। यह इन्वेंशन अगर कामयाब हो गया तो ट्रैफिक पॉल्यूशन से राहत मिलेगी। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।